एक चम्मच गोबर, अगर हम एक चम्मच गोबर खा लेते हैं तो हमारा तन मन पवित्र हो जाता है।
गीले गोबर के अंदर जाएँगे आपका 15 से 18 परसेंट ऑक्सीजन है। अगर आप उसको जलाएँगे तो 45 से लेकर 40 48 तक ऑक्सीजन है।
आप कितना गौमूत्र का सेवन करते हैं रोज?
कितना? एक पैग लेते हैं हम, बीस एम एल।
गौमूत्र से कैंसर का इलाज होता है। गोबर
कौन से साइंटिस्ट ने कहा है ये चीज वैसे?
गोबर आप गूगल में सर्च कर लीजिए।
अंधभक्तों की पहचान गौमूत्र और गाय के गोबर के कंज्यूम करने वालों से आप करते होंगे ना, आज तक सोचा भी होगा कि इस तरह की बातें करते हैं, आप बिल्कुल सही करते थे। भाई साहब, आज इन्होंने जो दिल्ली का देश की राजधानी का मुख्य केंद्र है रामलीला मैदान, वहाँ पर उद्घोष कर दिया है कि गाय के गोबर और गौमूत्र से तमाम इलाज और समस्याएं जो हमारे समाज में व्याप्त है वो संभव है। हम मिलाते हैं आपको अंधभक्तों से। दरअसल रामलीला मैदान में अभी एक आयोजन हुआ था गौ माता को राष्ट्रीय पशु का दर्जा देने के लिए, ताकि मुसलमान समुदाय के लोग जो गौ तस्करी करते हैं वो ना हो, बहुत संकट जो धर्म के ऊपर आ गया है वो ना हो। बेशक से बड़ी बड़ी स्लॉटर हाउस जितने हैं वो बेशक से उनके मालिक हिंदू समुदाय के हों, पर जो गौ तस्करी करते हैं एक एक दो दो गायों की, या फिर को गाय मांस को जो कंज्यूम करता है, या हिंदुओं के त्यौहार पर कोई मीट की दुकान खोलता है, वो वहाँ पर तांडव करना ज़रूरी है। तो पहले मैं अंधभक्तों से मिलाता हूँ। भाई साहब बहुत बड़ी राय दी है इन्होंने, कह रहे हैं कि जैसे कि दिल्ली में हम आए हैं ना यहाँ पर रामलीला मैदान में प्रदर्शन करने, यहाँ पर जैसे ऑक्सीजन की कमी है, प्रदूषण है, तो वो ये गाय के गोबर से आराम से ठीक की जा सकती है, बिना मतलब में इतने लाखों करोड़ों रुपए का टेंडर किसी किसी कंपनी को देकर रखा है, दिवाली और होली में पटाखे जलाकर बिना मतलब में इस तरह का जो बवंडर खड़ा किया जा सकता किया जा रहा है कि पटाखे जला जलाने से, पराली जलाने से ये तमाम धुआं धुआं होता है और दिल्ली के लोगों को परेशान करता है। ऐसा उपाय बताया है, कहा है कि जो गाय का गीला गोबर होता है उसमें 15 से 18 फीसदी तक ऑक्सीजन होती है, और जब उसको जलाया जाता है गीले गोबर को तो वही ऑक्सीजन उसमें 45 से लेकर 48 फीसदी तक हो सकती है। तो इतनी बड़ी संख्या में ऑक्सीजन पैदा होती है गाय के गीले गोबर को जलाने से। तो प्रदूषण की समस्या और ये धुआं जो होता है त्योहारों के ऊपर, ये तमाम चीज़ की समस्या दूर की जा सकती है। सुन लीजिए ज्ञान की पोटली।
आप कहते हैं ना गौ माता के गोबर में क्या है, गौ माता के गोबर में वो चीज़, आप दिल्ली के अंदर आओगे ऑक्सीजन की कमी है, आपको ऑक्सीजन की कमी की पूर्ति करना है, आप गीले गोबर के अंदर जाएंगे आपका 15 से 18 परसेंट ऑक्सीजन है, अगर आप उसको जलाएंगे तो 45 से लेकर 40 48 तक ऑक्सीजन है।
भाई साहब, फिर तो इस देश का सुप्रीम कोर्ट, इस देश की सरकारें तमाम संसाधनों को लगाई जा रही हैं, स्मोकिंग टावर का इस्तेमाल किया जा रहे हैं, बार बार कोर्ट का समय ज़ाया होता है, लिखना पड़ता है सरकारों को कि पराली जला रहे हैं किसान, दिवाली आ रही है उसके ऊपर पटाखे कम जलाने, पटाखे फैक्ट्रियों के ऊपर जो एक तरीके से छापे मारे जाते हैं, ये तमाम क्रियाक्रम किस लिए कर रही है सरकार?
भेज दो सरकार और सरकार के नुमाइंदों को, उठा लाएँगे गाँव से तो बहुत गोबर है, गौशाला में भेज दो भाई, बहुत गोबर ही गोबर है गाय का, गीला उठा के लाओ, सूखा भी नहीं, और गीले को ही जलाओ। किसानों के पीछे फिर किस लिए पड़े रहते हो कि हरियाणा और पंजाब के किसान तो पराली जलाते हैं, जिससे दिल्ली में सब कुछ धुआँ धुआँ हो रहा है। तो किसानों को ये बता दो यार, गांव से उठकर तुम रामलीला मैदान में गए हो तो गांव में जो पराली जलाई जाती है उसके चारों तरफ दो चार तासले गोबर, गाय के गोबर के भी आग लगा दो उसमें भी, तो जो धुआं उठा, जो प्रदूषण होता है, इतनी सारी ऑक्सीजन बनेगी, उससे भाई साहब वहीं पर सारा का सारा पोल्यूशन दूर हो जाएगा। हमने तो यही सुना था कि देखिए आग को जलने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, पर जब आग जलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड पैदा होती है, दूसरी गैसें पैदा होती हैं। ये इन्होंने कहाँ से सीखा ये मुझे पता नहीं भाई। हमने तो साइंस ने जो सिखाया है, जो हमारी दसवीं ग्यारहवीं कक्षा में सिखाया गया था कि कार्बन के साथ ऑक्सीजन मिलती है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, इसी प्रक्रिया में कार्बन मोनोऑक्साइड और दूसरी कई गैसें भी निकलती हैं। पर भाई साहब ये ज्ञान ये कौन से स्कूल में पढ़ा या कौन से गुरुकुल में इनको बताया गया था, कौन से गोबर भक्ति इनकी दिमाग में किसने घुसाई है, ये हमें पता नहीं भाई। और यही लोग कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाना है, ये गौ माता को दर्जा दिलाने के लिए गए हैं तो कोई राष्ट्रीय पशु का भाई साहब सबकी मांग होती है, सरकार को इनकी मांगों के ऊपर सुनवाई करनी चाहिए, पर कुछ तो तथ्य रखोगे ना, कुछ तो वैज्ञानिक आधार होना चाहिए यार। दिल्ली है, देश की राजधानी है, हम बहुत ही बढ़ती हुई इकोनॉमी है, पूरी दुनिया की नज़र हमारे ऊपर है, तो ऐसी बातें करोगे तो यार ये पूरी दुनिया में बाकी शहरों में पहुँचेंगे, दुनिया के दूसरे इलाकों में, और जैसे आप भी सुन रहे हैं तो आप हंसोगे कि देखिए ये कौन सी प्रक्रिया है कि इस देश में कौन सा खोज हो गया कि गाय के गोबर को जलाने से ऑक्सीजन पैदा होती है। जलाने से तो धुआं निकलता है, गैसेज पैदा होती है, पोल्यूशन पैदा होता है भाई साहब। तो क्या करें, दिल्ली में जहाँ जहाँ धुआं उठता है, पोल्यूशन होता है, जो ढेर बड़े बने बने पड़े हैं गार्बेज के, उनके चारों तरफ या उनके ऊपर ही गौशाला से लाकर गाय का गोबर लिपटवा दें, हो जाएगी सारी समस्याएं दूर। <laughs> ये बनाएंगे यार हिंदू राष्ट्र, मजाक बना रखा है इन लोगों ने। इतना ही नहीं, एक और महाप्राणी से मिलवाता हूँ, यहीं पर मौजूद थे इनके बगल में। उन्होंने कहा कि भाई साहब गोमूत्र, गाय का मूत्र से, यानी कि पूरी परिधि यही है, ध्यान तो हमेशा गोबर और मूत्र पर ही रहता है ना। गाय के मूत्र से कैंसर का इलाज होता है। कुछ ऐसी चीज़ गाय के मूत्र में होती हैं जो कैंसर का इलाज करने में सक्षम है। ये बात तो खुद साइंटिस्टों ने बोली है। वो जो पत्रकार मोहिदा थी, मोलिटिक्स नाम से एक यूट्यूब चैनल है, उन्होंने ये इंटरव्यू लिया था। उन्होंने कहा भी कौन से साइंटिस्ट ने कहा, तो पलटी मार के बोले पुराणों में लिखा है। उन्होंने पूछा कौन से पुराणों में लिखा था, बस बहुत सारे पुराणों में लिखा है, वेदों में लिखा है, ऋग्वेद में लिखा है, इन तमाम जगह की। यानी कि जब ये बात ये आ गई ना कि ये तो ज्ञान वाली बात आ गई, तर्क वाली बात आ गई, इसमें तो साइंटिफिक आधार हो गया या फिर दिमाग का टेस्ट होगा कि कौन से पुराने में लिखा है, कौन से साइंटिस्ट ने कहा है, तो, तो पोल पट्टी खुल जाएगी तुम्हारी कि तुम्हारा हिंदुत्व कितना सच्चा है। <laughs> ये सुन लीजिए बाइट इनकी।
गौमूत्र से कैंसर का इलाज होता है। गोबर के बगैर, गोबर के बगैर, गोबर आप गूगल में सर्च कर लीजिए, अब मैं नहीं बोल रहा, ये हमारे पुराणों में है।
कौन से साइंटिस्ट ने कहा है ये चीज़ वैसे?
ये हमारे पुराणों में शास्त्रों में।
कौन से पुराण में?
आप कोई भी पुराण उठा करके देख लीजिए, रामायण पढ़ लीजिए, गीता पढ़ लीजिए।
जैसे?
ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि धर्म खतरे में, ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनना चाहिए, ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि जनसंख्या विस्फोट और देश की तमाम समस्याओं के पीछे एक समुदाय विशेष का हाथ है। और उसी समुदाय विशेष को ये हर मौके पर जब से उनसे कन्फ्रंटेशन होता है, या मस्जिद के सामने से इनको गुजरना हो, इनकी यात्रा निकलनी हो, या फिर मुस्लिम समुदाय का व्यक्ति टोपी पहने इनको दिख जाए, कोई भी मौका मिल जाए, इनको अपना हिंदुत्व तो उनके आगे दिखाना होता है। फिर भी बीजेपी सरकार जो हिंदुत्व का एजेंडा उनका ऑलरेडी है, उनकी सरकार होते हुए भी हिंदू खतरे में इनको हिंदू राष्ट्र बनाना है और ये इनके आधार है। जो थोड़ा बहुत समझदार लोग होंगे, बुद्धिमान, थोड़े बहुत भी बुद्धि होगी, वो आराम से अंदाज़ा लगा सकता है कि भाई गाय के गोबर को, गीले गोबर को जलाने से, गीली चीज़ों को जलाने से तो वैसे ही बहुत भारी संख्या में प्रदूषण होता है। शहरों में डस्टबिन रखे जाते हैं, गीला कचरा एक तरफ, सूखा कचरा एक तरफ, ताकि गीले को सुखा कर बाद में जलाया जाए, सूखे को अलग से डिकम्पोज किया जाए, ये तमाम तरह की प्रक्रिया की जा सके। देश और जहाँ पता नहीं कहाँ कहाँ चले गए अपनी टेक्नोलॉजी के आधार पर, साइंस के आधार पर, फैक्ट्स के आधार पर, रिसर्च के आधार पर, जिसके चलते अमेरिका से जैसे देश के पास है क्या, उनके पास टेक्नोलॉजी वाली जो कंपनी है, जो रिसर्च में उन्होंने बहुत सारा पैसा लगाया, उसी रिसर्च के ऊपर उन्होंने नई नई डिवाइसेज बनाई, मशीनें बनाई, हर क्षेत्र में उनका अपना बिजनेस फैला, कंपनी खड़ी कर दी। अब एप्पल जैसी कंपनी कितना व्यवसाय है कि हमारे पूरे देश की अर्थव्यवस्था से भी बहुत ज़्यादा है उसका। यही तो है। और यही बात आप बाहर बताओगे या फिर इसी के आधार पर किसी को सजेशन दोगे, किसी दूसरे देश को, क्या दिल्ली को ही दे दो, केजरीवाल साहब को ही दे दो कि गाय का गोबर ले जाओ यार गौशाला से आकर, क्यों किस लिए देश की जनता को, <laughs> दिल्ली की जनता को धुएं धुएं मजबूर किया जा रहा है और किस लिए सुप्रीम कोर्ट का सरकारों का समय और पैसा बर्बाद किया जा रहा है। गोबर ही लगा दो हर जगह, क्यों? फिर तो जितने भी ये भाजपा वाले हैं और जितने भी जिनको लगता है कि हिंदू खतरे में हैं, उनको अपने चारों तरफ गोबर को लपेट कर चलना ही चाहिए। वो आसपास जहाँ पर भी जाएंगे वहाँ से प्रदूषण को सोख लेंगे, राष्ट्रवादी काम होगा यार, इससे धर्म भी बचेगा और जो है देश भावना की भावना भी ओतप्रोत रहेंगी। राष्ट्र के लिए तो काम हमेशा 24 घंटे करते रहते हो, देश के लिए भारत माता की जय बोलकर दिखाते हो कि हमें सबसे बड़े देशभक्त हैं। कोई भी नारा शुरू करने से पहले जय श्री राम के साथ साथ भारत माता का नारा लगाकर दिखाते हो कि यही रास्ता है एक तरीके से राष्ट्रवाद और देशभक्ति सिद्ध करने का और दिखाने का। तो अपने चारों तरफ गोबर लपेटो और घूमते रहो और गोमूत्र की बोतल रखो दोनों जेब में, सारे दिन घूंट मारते रहो। किस लिए अस्पतालों में लोग जाएंगे, वहाँ पर इतना खर्चा कराएंगे, पता नहीं कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों में तो लोगों का सब कुछ बिक जाता है। और ये खोज पता यार कहाँ रह गई थी। देखिए गोमूत्र पीकर इनको, और गौमूत्र का ये व्याख्यान जो दे रहे हैं ना, ये इनको लाइव टेलीकास्ट करना चाहिए, जगह जगह जाकर प्रदर्शनी लगानी चाहिए, गोमूत्र पीकर दिखाना चाहिए कि देखिए हम ऐसे गोमूत्र पीते हैं, गोबर गाय का गीला गोबर जलाकर दिखाना चाहिए बड़ी संख्या में। अगर वो गलत निकले तो भाई साहब फिर सरकार को इनको नहीं छोड़ना चाहिए और समाज को भी नहीं छोड़ना चाहिए। और ये जिस कैटेगरी का इनका इंटेलिजेंस लेवल है उसी जगह पर इनको वापस भेज देना चाहिए। आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिएगा। नमस्कार।